नमस्कार। आज के मेगा इवेंट में सभी का स्वागत करता हूं। नाम Vilas Thorat, किसान परिवार से हूं, इसलिए मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हूं। और मुझे फक्र है कि मैं किसान का लड़का हूं, क्योंकि फक्र इसलिए कि किसान खुद भूखा रहेगा लेकिन सारी दुनिया को पेट भर खिलाएगा। और सभी जानते, जिस दिन किसान अगर खुद के लिए जीना शुरू करेगा उस दिन शायद आधी दुनिया को भूखा सोना पड़ेगा। और मेरी दसवीं तक की पढ़ाई गांव में हुई, इसलिए मेरा सारा बचपन खेत खलियानों में, वादियों में, पहाड़ों में, जंगलों में गुजर गया, क्योंकि गायों को चराने के लिए जाना पड़ता था। मुझे आज आज भी याद है, यानी हमारे घर के हालात ठीक नहीं थे, इसलिए टेंथ के बाद बुक्स के लिए, बैग्स के लिए, कपड़ों के लिए दूसरों के खेतों में काम करना पड़ता था, मजदूरी करनी पड़ती थी। जब मैं ग्यारहवीं कक्षा में चला गया, मुझे आज भी याद है, पजामा पहन के कॉलेज जाना पड़ता था। सारे लड़के लड़कियां मेरी तरफ देख के हंसते थे। ऐसे मेहनत और मजदूरी करते करते ग्रेजुएशन किया, बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स किया। एक्चुअली एमएससी करना था, लेकिन घर के हालात इसकी इजाज़त नहीं दे रहे थे, इसलिए पढ़ाई खत्म हो गई और पुणे आ गया। बड़ा शहर, बड़े सपने लेकर पुणे आ गया। एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में जॉब मिल गया 89 में। सैलरी थी 500 रुपीज़, तीन सौ रुपये खाने के लिए जाते थे, डेढ़ सौ रुपये रहने के लिए जाते थे, पचास रुपये बचते थे, उसमें महीना गुजारना पड़ता था। और सर्विस करते करते ये ध्यान में आया, सर्विस भूख तो भूख को मिटा सकती है, लेकिन जीवन के सारे सपनों को पूरा नहीं कर सकती। इसलिए एक नए रास्ते की खोज शुरू शुरू की, एक नए रास्ते की खोज शुरू हो गई। पीयरलेस नाम की एक कंपनी मिली, जहां पे इतना पैसा इतने साल भरो, फिर इतने साल के बाद आपको इतना पैसा मिलेगा। और इस कंपनी में सात साल काम किया।
और सात साल के बाद, यानी वहाँ पे हम सात सालों में लोगों को समझाते थे कि बॉस तेरा गाड़ी होगा, तेरा घोड़ा होगा, तेरी ऑडी होगी, तेरी मर्सिडीज होगी, तेरा जेसीबी होगा, तेरा पॉकलैंड होगा, फिर तू फॉकलैंड बनेगा। हमारा कुछ हुआ नहीं, उसका होने का कोई सवाल आया नहीं। लेकिन ये सात सालों में बहुत कुछ हुआ। सात सालों में, इन सात सालों में शादी हो गई, एक लड़का हो गया, सर्विस छोड़ दी और ऊपर से अभी ये यानी पीयरलेस कंपनी बंद हो गई। और जैसे वो कंपनी बंद होगी, घर में सुनामी आ गई। बीवी ने सारे रिश्तेदारों को घर पे बुलाया और समझाना शुरू किया, नेटवर्क मार्केटिंग करते सुनते नहीं, सर्विस छोड़ दी। सारे रिश्तेदारों ने गाली देना शुरू किया। किसी ने कहा तू पागल है क्या, किसी ने कहा तू गधा है क्या। मैं मुंडी नीचे करके सुन रहा था, क्योंकि मैं तब तक ये जान चुका था कि दुनिया का सबसे ज़्यादा पैसा सेल्स और नेटवर्क मार्केटिंग में मिलता है। ये चीज़ मैं जान चुका था। और सभी जानते, इजराइल जैसा एक छोटा सा देश पूरे वर्ल्ड को सप्लाई करता है। चाइना जैसा कंट्री सेल्स की ताकत की वजह से एक महासत्ता की दिशा में है और अमेरिका वेपन बेच बेच के वर्ल्ड का सुपर पावर बना। और हम सेल्स को निगेटिव नकारात्मक भावना से देखते हैं, इसलिए हम पीछे रह गए। और नेटवर्क मार्केटिंग में दुनिया का सबसे ज़्यादा पैसा मिलता है, क्योंकि ये मैं जान चुका था कि नेटवर्क मार्केटिंग में समय का डुप्लीकेशन होता है, मैन का पावर का डुप्लीकेशन होता है। जैसे अगर हम खेतों में काम करेंगे, पाँच घंटा देंगे तो हमें पाँच घंटे का पैसा मिलेगा। किसी बिजनेस में अगर हम दस घंटा काम करते हैं तो हमें दस घंटे का पैसा मिलेगा। यानी time is equal to money. अगर हम सर्विस करते हैं, पच्चीस हजार कमाते हैं तो रोज आठ तास देना पड़ता है। मतलब जब हम आठ घंटा देते हैं तब हमें पच्चीस हजार रुपये मिलते हैं, मतलब time is equal to money. लेकिन अगर हमें पचास हजार चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? वापिस समय को डबल करना पड़ेगा। मतलब आठ घंटे के बदले में सोलह घंटा काम करना पड़ेगा, तब जाके महीने को पचास आएगा। लेकिन सोलह घंटा हम हमेशा के लिए कर सकते हैं क्या? नहीं कर सकते। ज़्यादा दिन किया तो हॉस्पिटल में भर्ती होना पड़ेगा। यानी वहाँ पे समय का डुप्लीकेशन कर सकते हैं, लेकिन मैन पावर का डुप्लीकेशन नहीं कर सकते। पचास हज़ार कमा सकते, लेकिन ज़्यादा समय नहीं कमा सकते। इसलिए कुछ कुछ लोगों ने वहाँ पे दिमाग लगाया, बीवी को ही काम पे लगा दिया।
यानी मतलब समय का डुप्लीकेशन हुआ, बीवी आठ घंटा काम कर रही है और मैन पावर का डुप्लीकेशन हुआ, इसलिए घर में पचास हजार इनकम आ रहा है। अभी अगर पचहत्तर हजार इनकम चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? क्या करना पड़ेगा? अच्छा, किसने कहा और एक शादी करनी पड़ेगी? यार भारत की संस्कृति में अलाउड नहीं है और मोदी जी के राज में तो बिल्कुल पॉसिबल नहीं है, बराबर है कि नहीं? और मैं ये जान चुका था नेटवर्क मार्केटिंग में समय का डुप्लीकेशन होता है, मैन पावर का डुप्लीकेशन होता है, इसलिए और एक नए कंपनी की खोज शुरू हो गई और एक पाँच साल और एक कंपनी में काम किया। वापिस पाँच साल के बाद वापिस वो कंपनी छोड़नी पड़ी। जीवन के बारह साल चले गए, वापिस घर में वापिस सुनामी आ गई। लेकिन इस टाइम बीवी ने साथ दिया, क्योंकि वो जानती थी ये सर फिरा करेगा तो यही करेगा, दूसरा कुछ नहीं कर पाएगा। इसलिए इस टाइम बीवी ने बहुत अच्छा साथ दिया। और कहते हैं कि भगवान के घर में देर होती है, अंधेर नहीं होता। Netsurf मिली, Netsurf को अच्छी तरह से समझ लिया, काम करना शुरू किया। सुबह सात बजे घर छोड़ता था, बारह बजने से पहले कभी घर नहीं आता था। रोज सात आठ लोगों को मिलता था, चार पांच लोगों को जोड़ता था। ऐसे पहले महीने में मैंने एक सौ दस लोगों की टीम बनाई, दूसरे महीने में साढ़े चार सौ लोगों की टीम बनाई, तीसरे महीने में बारह सौ लोगों की टीम बनाई और पहले पाँच महीने में आठ हज़ार लोगों की टीम बनाई और पहले पाँच महीने में सोलह लाख रुपए मिल गए। जैसे ही सोलह लाख रुपए मिले मिल गए, पहले एक काम किया, जितना बारह सालों का कर्ज था, लोन था, वो सारा चुकाया और एक नई इंडिका कार ली। मेरे जीवन की वो पहली कार थी। एक दिन मैं ऐसे नासिक नासिक प्रोग्राम के लिए जा रहा था, बीच में मेरा गांव आता है। माँ बाप को मालूम नहीं था कि कार ली है। घर के सामने गाड़ी लगाई, माँ बाप बाहर आ गए। माँ बाप को लगा कंपनी की गाड़ी होगी, किसी दोस्त को होगी। माँ बाप को गाड़ी में बिठाया, चक्कर लगाया, माँ के मुंह में पेड़ा डाल दिया। उस दिन माँ की आंखें डबडबाई थी और माँ की आंखों में से मोती टपक रहे थे। वो मेरे ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत दिन था, वो ज़िंदगी में मैं कभी भूल नहीं पाऊँ।
ऐसे करते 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 पहले साल में ही साठ लाख रुपए मिल गए और पहले 21 महीने में ही मुझे Netsurf के माध्यम से एक करोड़ इक्कीस लाख रुपए मिल गया। एक फ्लैट लिया, एक फ्लैट लिया, बीवी को बहुत सारे गहने दे दिए क्योंकि वो एक ही थी। यार आप कहाँ से कहाँ चले गए यार, यानी मुझे कहना ही था वो एक ही थी जिसने कभी हाथ नहीं छोड़ा, साथ नहीं छोड़ा। और मुझे बताने में, और मैं आज जो भी हूँ पत्नी की वजह से हूँ, ये बताने में ना तो कोई मुझे संकोच होता है ना छोटापन महसूस होता है। यानी माय लाइफ ब्यूटीफुल वाइफ, नाम है पूर्णिमा, नाम की तरह चांद की शीत, चांद जैसी शीतल है, जिसने मेरे जीवन में उजाला लाया और मेरे संसार रूपी आंगन में दो उसकी वजह से फूल खिलते हैं, दो पर परछाई भी साथ छोड़ देती है, लेकिन जिसने आज तक कभी साथ नहीं छोड़ा, थोड़ा उसी की भावनाओं को थोड़ा समझ लेते हैं। पूर्णिमा में।
केम छो गुजरात, मजामा। नमस्कार, मैं मिसेस पूर्णिमा Vilas Thorat आप सबका Netsurf के इस फैमिली फंक्शन में तहे दिल से स्वागत करती हूँ। बीकॉम तक पढ़ी हुई हूँ, दो बहनें एक भाई। पापा की कंपनी बंद होने की वजह से पूरा सब कुछ माँ के पेमेंट के ऊपर चल रहा था। पेमेंट था चार सौ रुपया, खाने वाले आठ लोग, कमाने वाली एक। ऐसे में बड़े सपने तो देख ही नहीं सकती थी। इतने में थोरात सर का प्रपोजल आ गया। माँ नेक्स्ट वीक में ही माँ और पापा उनका गांव देखने के लिए संगमनेर चले गए। आते ही शादी फिक्स करके चले आ गए। रीज़न एक ही था, लड़के के घर में खेती है। उन्हें कहाँ पता था कि खेती पूरी बंजर है, सिर्फ बारिश के पानी के ऊपर चलती है। और ऊपर से बारिश भी हमारे गांव के ऊपर नब्बे टक्का हमेशा नाराज़ रहती थी, तो दस टक्के में क्या होता होगा आप ही सोचिए। पता नहीं पापा ने क्या देखा, शादी फिक्स हो गई। वो एक दिन था और आज का एक दिन है। पूरा सिक्सटी लैक्स रुपीज खर्च करके वही बंजर जमीन पूरी पानी के नीचे लाए मिस्टर थोरात साहब। आज पता चला कि तब पापा ने क्या देखा था।
बारिश को बोले तुम रहो नाराज, मैं मेरा काम करता रहूंगा। जय हो Netsurf. सिर्फ Netsurf की वजह से ये पॉसिबल हो पाया। वो एक दिन था कि शादी के टाइम पे सिर्फ चार मनी और एक छोटा सा पेंडेंट, गले में मंगलसूत्र। और आज का एक दिन है कि कौन से फंक्शन में कौन सा मंगलसूत्र पहनूं, ये मैं चॉइस कर सकती हूँ। जय हो Netsurf, सिर्फ और सिर्फ Netsurf की वजह से। वही दो सोने के मंगलसूत्र के मनी सुनार के पास गिरवी रख के तब गांव में दिवाली मनाई जाती थी। भाई दूज के लिए जब इनकी बहनें और बच्चे आते थे तो शॉप में उनको ऐसे ही छोड़ना पड़ता था, जो चाहिए वो ले लो। हमें तो सिर्फ एक छोटा सा काम बचता था, बिल काउंटर संभालना। वही फिर बिल काउंटर आगे के छः महीने सुनार के पैसे देने के लिए जाता था। खुद के लिए और इनके लिए तो कभी कुछ लेते नहीं थे। खुद के लिए कभी जिए नहीं है, ये मैं आज गर्व के साथ कह सकती हूँ। आज भी ये आदमी खुद के लिए जीता नहीं है, सिर्फ दूसरों की सोचता है। वो एक दिन था और आज का एक दिन है। गर्व के साथ कह सकती हूँ कि खुद के कपड़ों के लिए भी घर में कबड़ कम पड़ रहे हैं और बाहर एक भांजी के लिए दस दस हजार का एक ड्रेस मैं ले सकती हूँ आज। जय हो Netsurf. हर एक पत्नी को लगता है कि उसका पति रात को जल्दी घर आ जाए, रात को मतलब शाम को ही, लेकिन साहब आते थे रात के बारह बजे। गारंटेड बीवी नाराज होती है ना। लेकिन यहाँ पे मनाना वगैरह तो बहुत दूर की बात है, क्योंकि ऐसे कोई सिचुएशन में इनका एक सेंटेंस फिक्स था, हम तो गांव के लोग हैं, हमें कुछ आता नहीं है, मनाना वगैरह। एक आध भी बर्थडे ध्यान में नहीं, वेडिंग एनिवर्सरी की डेट ध्यान में रहने की तो कोई चांसेस ही नहीं। छब्बीस साल में एक आध या दूसरा ऐसा मौका रहेगा कि वेडिंग एनिवर्सरी में साहब मेरे साथ थे। Netsurf का एक टूर था आउट ऑफ इंडिया का, पता नहीं कि पूरा ट्रिप में मैं उनको रिमाइंड देती रही, छोटे छोटे हिंट देती रही कि आज हमारी वेडिंग एनिवर्सरी है, लेकिन सर को कुछ ध्यान में नहीं, पूरा जूनियर्स के साथ और वो ट्रिप एंजॉय कर रहे थे। बेनकर सर को बता दिया मैंने, ऐसे मैं थोड़ा नाराज़ थी, आते टाइम पे उन्होंने बोल दिया कि अरे आज तेरी वेडिंग एनिवर्सरी है। उन्होंने गाना गा के हमारी वेडिंग एनिवर्सरी तब वहाँ पे सेलिब्रेट की बस में, लेकिन <laughs> इनको कुछ पता नहीं था। लेकिन फिर ये नाराज़गी कुछ ही दिन रहती थी।
क्योंकि फिर सोचती थी कि ये काम किसके लिए कर रहे हैं, अपने फैमिली के लिए ही कर रहे हैं, अपने बच्चों के लिए कर रहे हैं। इनके लिए बुरा भी लगता था, क्योंकि तब एक साइकिल पे ये आदमी दिन भर घूमता था। पाँच बजे ड्यूटी ख़त्म करके एक बैग रखो, चाय पी लो, दूसरी बैग उठा लो, वही साइकिल, फिर रात के वही बारह बजे वापस आना। खुद के लिए कभी जिए नहीं है, ना बारिश की तमा ना धूप की फिक्र, ऐसे ही घूमते रहते थे। काम के बारे में एक किस्सा ज़रूर बताना चाहूँगी। साइकिल के बाद में हमने एक सेकंड हैंड लूना ले ली थी। मुझे एक दिन पिकअप करने के लिए ऑफिस चले आए, दिमाग में सिर्फ काम था, बीवी पीछे बैठी कि नहीं देखा नहीं, साहब चल दिए। ना तब मोबाइल था ना कुछ था, और होता तो भी हमारी कैपेसिटी नहीं थी लेने की। आधे रास्ते तक गए होंगे, फिर यू टर्न लेके वापस आ गए, फिर मुझे लेके चले गए। <laughs> वो एक दिन था और आज का एक दिन है। कहीं भी निकलो, पार्किंग में ऑडी हाजिर रहती है। जय हो Netsurf. सेम बच्चों के बारे में बोलना चाहूँगी। बच्चों के लिए भी बिल्कुल टाइम नहीं दे पाते थे, उनका बचपन कभी देखा नहीं। मुझे लगता है यहाँ पे बैठे सारे सीनियर्स की सेम कंडीशन रही कि किसी ने भी बच्चों का बचपन देखा नहीं रहेगा काम के सिलसिले में, क्योंकि तब Netsurf की भी शुरुआत थी और इन लोगों की भी शुरुआत थी। बच्चों के बर्थडे ध्यान में नहीं रहते थे और कभी भी आते थे तो बच्चों को टाइम नहीं दे पाते थे, लेकिन वो एक दिन था और आज का एक दिन है कि बच्चों ने सिर्फ बोलना है बर्थडे के दिन कि पापा ये चाहिए, बिल सैंक्शन हो जाता है। जय हो Netsurf. बच्चों को स्कूल में कौन से डालना है, ये कौन से स्कूल की फीस कम है, ये देख के तब स्कूल में एडमिशन लेना पड़ता था। और आज गर्व से कहना चाहूँगी कि बेटा बाहर से पढ़ के आ गया है और बेटी बाहर जाने की तैयारी कर रही है। जय हो Netsurf. मेरे मम्मी और पापा का मैं हमेशा शुक्रगुजार रहूँगी। अगर उन्होंने बच्चों को नहीं संभाला होता तो मैं कमाने के लिए घर के बाहर कभी नहीं निकल सकती थी। दूसरी ओर इनकी माँ ने बच्चे छोटे थे तभी घास की सब्जी खिला के इनको बड़ा किया। बेटा बड़ा होने के बाद शहर चला गया कुछ कमाने के लिए या घर चलाने के लिए, लेकिन माँ ने कभी पीछे से टोका नहीं इनके कि बेटा तू आता नहीं है, मेरे लिए कुछ लाता नहीं है। वो माँ को मेरा शतशः प्रणाम है, क्योंकि उन्होंने कभी भी कभी भी साथ नहीं छोड़ा है। वो एक दिन था और आज का एक दिन है कि माँ ने सिर्फ कहना है कि बेटा मुझे ये गहना चाहिए, बेटा नेक्स्ट टाइम लाके दे देता है। जय हो Netsurf.
आप आज सही जगह पे आए हो। तब हम रेंट पे रहते थे, गंदा माहौल, चौल के जैसा घर, ना लोकेलिटी अच्छी ना लोग अच्छे। वो एक दिन मैं कभी भूला नहीं पाऊंगी कि जब टॉयलेट का गंदा पानी पूरे बाथरूम से उल्टा आके पूरा घर भर गया था। बेटा छोटा था, रोने लगा। उस दिन मैं इतनी रोई, इतनी रोई कि पता नहीं चल रहा था कि ये सिचुएशन कब चेंज हो जाएगी और कुछ नहीं। लेकिन आज गर्व के साथ कहना चाहती हूँ, आज जो भी शॉप्स और फ्लैट लिए हुए हैं वो हम रेंट पे देते हैं और बोलते हैं जय हो Netsurf. आज आप सही जगह पे आए हो। वो एक हिंदी गाना है, अपना टाइम आएगा, है ना? हाँ, शायद से ये सबको पता रहेगा, अपना टाइम आएगा। इतने सारे लोगों का तो आएगा ही आएगा, क्योंकि Netsurf है। <laughs> सिर्फ एक दरख्वास्त करना चाहूँगी कि अपने फैमिली को सपोर्ट करो। वही टाइम लाने के लिए एक दूसरे के ऊपर विश्वास बहुत ज़रूरी है। ये Netsurf का ट्रैवल आपका हमेशा सक्सेसफुल रहेगा। आप आज सारे जहाँ पे हो वो एक दिन यहाँ पे होगे, ये मेरा विश्वास है। धन्यवाद। जय हो Netsurf।
Thank you, thank you. मुझे भी इमोशनल कर दिया थोड़ा सा। आ, देखो, ये बिजनेस करने के लिए फैमिली का सपोर्ट हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम कहीं पे भी जाते हैं तो फैमिली को पता होना चाहिए कि हम कहाँ जा रहे हैं, क्या कर रहे हैं, Career क्या है, फ्यूचर क्या है, ये फैमिली को पता होना ज़रूरी है। क्योंकि ये अनुभव से बोलता हूँ, जितना सपोर्ट इस बिजनेस में, जितना सपोर्ट इस बिजनेस में पत्नी करती है, उतना सपोर्ट दुनिया में कोई करता नहीं। और जितना विरोध भी पत्नी करती है, दूसरा कोई करता नहीं। और दुनिया में सबको, सबको समझाना बहुत आसान है, लेकिन पत्नी को समझाना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये सवाल ही ऐसे पूछते ही कि जिनके उत्तर ही नहीं बने। इसलिए हम कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, मुझे लगता है ये सबको पता होना जरूरी है। जैसे देखो, नहीं तो कुछ कुछ लोग करते क्या है, जरा थोड़ी टीम बनाता हूँ, थोड़ा चेक बढ़ाता हूँ और बीवी को सरप्राइज, पत्नी को सरप्राइज देता हूँ, तो मेरे अंदाज से गड़बड़ हो जाएगा। जैसे कि देखो, आज, आज के मीटिंग में आए हो, सच धज कर घर से निकल गए, सेंट बिंड लगाया, बीवी आपको पूछेगी कहाँ जा रहे हो, आपके मन में है कि बीवी को सरप्राइज दूंगा, पत्नी को सरप्राइज दूंगा, तो आप बोलोगे एक ऐसे काम के लिए जा रहा हूं जहां जीवन का सारा आनंद आ जाएगा।
और यहाँ मीटिंग में आओगे, बैठोगे, मोबाइल बंद रहेगा, बीवी को अचानक कुछ काम याद आएगा, वो आपको फोन करेगी और उसको आवाज़, उसको सामने से आवाज़ आएगा, जिस उपभोक्ता से आप बात करना चाहते हैं उसका मोबाइल अभी बंद है। फिर वो सोचती रहेगी कहाँ गए, फिर उसको याद आएगा सुबह सज धज कर निकल गए, सेंट विंड लगाया, और आपका सुबह का सेंटेंस उसको याद आएगा, एक ऐसे काम के लिए जा रहा हूं जहां जीवन का सारा आनंद आ जाएगा। तो बार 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 फोन करती रहेगी, करते रहेगी, करती रहेगी, आपका फोन लगेगा नहीं, उसका पारा सातवें आसमां तक चला जाएगा, गुस्से से लाल हो जाएगी, आप शाम को घर चले जाओगे, रात भर डिस्कशन चलेगा, रात को ही नॉमिनी फैसिलिटी फाइनल हो जाएगी, और सुबह सुबह आपका सीनियर फॉलोअप के लिए आपको फोन करेगा और उसको सामने से आवाज़ आएगी, जिस उपभोक्ता से आप बात करना चाहते हैं उसका मोबाइल हमेशा के लिए बंद हो चुका है। तो यानी कहने का मतलब यह है, हम जहां भी जाते हैं, जो भी करते हैं, फैमिली को ये सारी चीज़ें पता होना जरूरी है, बराबर। तो ऐसा करते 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 19 साल चले गए। ये 19 सालों में ऐसा कोई सपना रहा नहीं जो हमारा बचा नहीं। ये 19 सालों में काम करते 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 बहुत अलग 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 तरीके के लोग मिले, अलग अलग जाति प्रजाति के लोग मिले। कुछ पॉजिटिव लोग मिलते थे, कुछ निगेटिव लोग मिलते थे, कुछ खुरापती लोग मिलते थे, और कुछ लोग जो है यानी बहुत बुद्धिजीवी मिलते थे कि जैसे यानी इतने बुद्धिजीवी जैसे वो खुद को खुदा का आखिरी संतान समझते, ऐसे ऐसे बुद्धिजीवी मिलते थे। ऐसे ऐसे सवाल पूछते थे कि जिनके शायद जवाब ही नहीं होते थे। जैसे कि काली भैंस हरा चारा खाती है लेकिन सफेद दूध क्यों देती है, और बटर पीला कैसे? साइंटिस्ट मर गए लेकिन आज तक उसका जवाब नहीं मिला। ऐसे बहुत लोग मिले मार्केट में काम करते करते करते। या तो जैसे कि हम जब मेहनत करते हैं पसीना आ जाता है, यानी शरीर के अंदर से पानी बाहर आ जाता है, यानी मतलब शरीर को छेद है, शरीर को छेद है, छेद है, तो नहाते समय बाहर का पानी अंदर क्यों नहीं जाता है?
ऐसे 19 सालों में इतने साइंटिस्ट मिले, इतने साइंटिस्ट मिले, लेकिन आज उन सारे साइंटिस्ट में भी एक भी जिंदा नहीं है, लेकिन टाइगर अभी जिंदा है। यानी 19 सालों में ऐसे बहुत लोग मिले, बहुत लोग मिले कि सर बोलते थे, सर मेरे पास समय नहीं है। सामने से दिख तो रहा है कि कितने झूठ बोलता है, कितना झूठ बोलता है। फिर मन ही मन सोचता था, यार भगवान ने सभी को 24 घंटे दिए हैं, भिखारी को भी 24 घंटे दिए, टाटा को भी 24 घंटे दिए। भिखारी ने यूज नहीं किया इसलिए भिखारी भिखारी बना, टाटा ने यूज किया इसलिए टाटा टाटा बना, बाटा बाटा बना। इसी 24 घंटे ने सचिन को बनाया, इसी 24 घंटे ने लता मंगेशकर को बनाया, और इसी 24 घंटे ने सुजीत सर ने एक बेहतरीन कंपनी बनाई, और इसी 24 घंटे ने केतन और प्रदीप सर के टीम ने ये कंपनी को सातवें आसमान तक पहुंचा दिया। और इसी 24 घंटे ने नट्टू भाई जैसे आदमी को एक जीरो से हीरो बना दिया। और इसी 24 घंटे ने हमारे जैसे कितने लोगों को आम आदमी से खास आदमी बनाया, और लोग बोलते हैं समय नहीं है। ऐसे मार्केट में जब हम काम करते थे, बहुत लोग मिलते थे कि बोलते से बोलते थे, सर करना तो चाहता हूं, लेकिन ये जोड़ा जाड़ी का बिजनेस है, लेकिन जोड़ा जाड़ी का बिजनेस अच्छा लगता नहीं। मैं बोला बॉस तू सही बोल रहा है, क्योंकि आज तक जोड़ा जाड़ी लाइफ में कभी किया ही नहीं, हमेशा तोड़ने का काम किया है, इसलिए तोड़ा ताड़ी की प्रैक्टिस ज़्यादा है, इसलिए जोजा जोड़ा जाड़ी का अनुभव पता ही नहीं है। लेकिन आपने एक भारत का सबसे गरीब आदमी का नाम सुना रहेगा, मुकेश अंबानी। 27 मंजिल का 8000 करोड़ में घर बनाया। अभी अभी जियो नाम की एक कंपनी निकाली, 2.5 लाख करोड़ लगा के, और ऐसी जोड़ी जा, जोड़ा जाड़ी करके हमारे यहाँ दिनेश भाई नाम का आदमी, अनपढ़ आदमी, लाख रुपया कमाता है। और ऐसे कितने लोग हैं जो जोड़ा जाड़ी करके कई लाख महीने को कमाते हैं। और हमारे यहाँ कई अस्मिताएं हैं, भानुशाली मैडम, किंजल मैडम, ऐसे तलाटी मैडम, ऐसे कितनी अस्मिताएं हैं जिन्होंने कम समय में बहुत एक अच्छी टीम बनाई और लोग बोलते हैं जोड़ा जाड़ी का बिजनेस है। मैं हमेशा कहता हूं, ये कंपनी में आप आपके जीवन के तीन या पाँच साल दे दो, कामयाबी आपकी कदमों में पड़ी रहेगी। और यही कामयाबी पाने के लिए मैं सबको शुभकामना देते हुए मेरा स्पीच यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। Thank you and best of luck.
Thank you.